Hello students, patwari railway NTPC आदि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए हमारा आज का general science का topic है द्रव्य, यौगिक, मिक्सचर और जो रासायनिक संयोजन के नियम हैं, इनके बेसिक स्टडी करने वाले हैं। पहले हम द्रव्य के बारे में पढ़ते हैं। जो आपका द्रव्य है इसको दो भागों में बांटा गया है, एक होता है प्योर सब्सटेंस और दूसरा होता है मिक्सचर। प्योर सब्सटेंस यानी आपका जो शुद्ध पदार्थ होता है और मिश्रण होता है एक, ठीक है। अगर दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थ किसी चीज में मिल जाए तो वो होता है मिश्रण, ठीक है। शुद्ध पदार्थ दो या दो से अधिक, अगर शुद्ध पदार्थ अकेला है तो वो प्योर सब्सटेंस कहलाता है। अगर दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थ मिल जाते हैं तो वो बनता है आपका मिश्रण। आगे इसका क्लासिफिकेशन देखते हैं, इसका वर्गीकरण देखते हैं हम। जो आपका शुद्ध पदार्थ होता है इसको दो भागों में हमने बांटा है, एक होता है तत्व और दूसरा होता है आपका यौगिक। अब देखो जो तत्व हैं उसके एग्जाम्पल्स, जैसे आपके पास हाइड्रोजन है, कार्बन है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, ये सभी तत्व हैं। और यौगिक क्या होता है कि दो या दो से अधिक ये जो तत्व हैं ये मिल जाते हैं तो आपका यौगिक बनता है, ठीक है। तो यौगिक जैसे जल, जल में क्या क्या होता है, जल में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स मिल जाते हैं तो आपके पास जल बनता है। जैसे शुगर, चीनी बोलते हैं, जिसमें चीनी में क्या होता है, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, ओके। जैसे आपके पास साल्ट हो गया, साल्ट का मतलब नमक हो गया, जिसमें क्या क्या मिला होता है, सोडियम और क्लोरीन, NaCl, ओके। तो ये बातें आपको ध्यान रखने की है यहाँ पे। अब हम देखते हैं मिश्रण को आगे क्लासिफाई करते हैं। जो मिश्रण है उसे भी दो भागों में हमने बांटा है। पहला भाग होता है समांगी मिश्रण, जिसे आप होमोजीनियस बोलते हैं, और एक होता है विषमांगी, जिसे आप हीट्रोजेनस बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए समांगी, समांगी का मतलब जिसमें समान मात्रा में हो, यानी समान हो, विषमांगी यानी अलग-अलग हो जाए। तो समांगी में, एक समांगी मिश्रण में क्या होगा कि जो आपने जो दो पदार्थ डाले हैं इसमें वो मिल जाएं, घुल जाएं और एक जैसे ही दिखे। जैसे आप पानी लो और पानी में आपने नमक डाल दिया और उसको घोल दिया तो आपको वो अलग, दोनों नमक और पानी दोनों अलग-अलग नहीं दिखेंगे, साथ मिक्सअप हो जाते हैं तो एक जैसा उनको दिखता है। जैसे आप आपका favourite example alcohol plus water होगा, तो अल्कोहल में आप वाटर डाल देते हो, यानी दारू में आप पानी डाल देते हो तो अलग-अलग नहीं होते, मिक्स हो जाते हैं, ठीक है। वैसे ही विषमांगी क्या होता है, विषमांगी जैसे आपके पास नमक है और एक पाउडर है चीनी का, तो चीनी और नमक को आप डाल दोगे तो वो अलग-अलग दिखेंगे आपको, तो वो आपका विषमांगी हो गया, ठीक है। जैसे रेत में आप नमक डाल दोगे, रेत के साथ लकड़ी का बुरादा डाल दोगे तो ये आपके विषमांगी मिश्रण में आते हैं, ठीक है। आगे हम क्लासिफाई करते हैं तत्व को। जो आपका ये तत्व है ठीक है, जो तत्व है इसको तीन भागों में हमने बांटा है। तत्व को एक होता है धातु, एक होता है अधातु और तीसरा होता है उपधातु। अब देखो धातु क्या होता है, जैसे आपके पास लोहा है, तांबा है, तो यानी ये कठोर है, आघातवर्धीय है, ठीक है, ये चमकीले हैं, तन्य हैं, ये इनके प्रॉपर्टीज हो गए। आपको उदाहरण देखें तो लोहा हो गया आपके पास, तांबा हो गया, कॉपर हो गया, ठीक है। अब देखते हैं अधातु क्या होते हैं। जो अधातु धातु से विपरीत उल्टे होते हैं, यानी ये भंगुर होंगे, कठोर नहीं होंगे, ओके। जैसे एग्जाम्पल देखो, सल्फर हो गया आपका, लकड़ी बेस्ट एग्जाम्पल आपको सल्फर हो गया, फास्फोरस हो गया, ऑक्सीजन हो गया, आपके पास नाइट्रोजन हो गया, हाइड्रोजन हो गया, ये सभी अधातु हैं। देखिए उपधातु क्या होंगे, ये जो उपधातु हैं ये क्या होते हैं, अगर आपके पास धातु है, एक है अधातु, अगर इन दोनों के गुण किसी चीज में नहीं मिल रहे हैं तो वो आपके उपधातु कहलाते हैं। यानी उपधातु में आपके ना तो धातु के गुण होते हैं ना ही अधातु के, यानी जो धातु भी नहीं है और अधातु भी नहीं है तो उसे आप क्या बोलते हैं, उपधातु। उपधातु के आपको एग्जाम्पल्स याद रखने हैं, आर्सेनिक, ठीक है, एंटीमनी हो गया, बिस्मिथ हो गया, ये सभी उपधातु के एग्जाम्पल्स हैं। अब हम देखते हैं जो आपका यौगिक है, ये यौगिक का क्लासिफिकेशन करते हैं। यौगिक को दो भागों में हमने बांटा है, एक होता है कार्बनिक यौगिक और दूसरा होता है अकार्बनिक यौगिक। अब देखो कार्बनिक यौगिक क्या होते हैं, ऐसे कंपाउंड जिसमें आपके पास कार्बन मिलेगा, ठीक है, हाइड्रोजन मिल सकता है, ऑक्सीजन मिल सकता है या आपके पास नाइट्रोजन मिल सकता है। ये अगर चार कम चार तत्व अगर किसी भी आपके कंपाउंड में होंगे तो वो कार्बनिक यौगिक होगा। और अदरवाइज जैसे न आपको फास्फोरस मिल गया, पोटेशियम मिल गया, ठीक है, कैल्शियम मिल गया, आपके पास जो मैग्नीशियम मिल गया, Mg होता है मैग्नीशियम का फॉर्मूला, तो ये मिल गया, तो ये सभी आपको क्या मिलेंगे, अकार्बनिक। जिसमें कार्बन नहीं हो वो अकार्बनिक और जिसमें कार्बन हो वो कार्बनिक। सिंपल सी डेफिनेशन आपको ये याद रखनी है। ओके गाइस, अब नेक्स्ट थोड़ा आगे बढ़ते हैं। आगे आते हैं तो देखो धातुएँ ठोस होती है, पर आप देखेंगे कि एक ऐसी धातु है मरकरी जो तरल धातु होती है। ओके, अधातु क्या है, अधातु विद्युत के कुचालक होते हैं, पर जो ग्रेफाइट होता है विद्युत का सुचालक होता है, ध्यान रखना। सबसे पहले तत्वों को लिखने, जो तत्वों का हमने प्रतीक लिखा, जैसे कार्बन को सी से दर्शाते हैं, नाइट्रोजन को एन से दर्शाते हैं, ऐसा बर्जेलियस ने बताया था, ठीक है। और तत्वों का जो तत्व है, तत्व शब्द का सबसे पहले प्रयोग रॉबर्ट बॉयल ने किया था। ओके, हम इसका जो केमिकल वर्गीकरण है, रासायनिक वर्गीकरण है, द्रव्य का हमने देखा था, द्रव्य शुद्ध पदार्थ और मिश्रण में बटा हुआ था, और शुद्ध पदार्थ को हमने तत्व यौगिक में बांट दिया और मिश्रण को समांगी मिश्रण और विषमांगी मिश्रण में हमने बांटा था। अब यहाँ पे आपको ये डेफिनेशंस आपको देखनी है, मैंने आपको समझा दिया है। ओके, तत्व के बारे में क्या है कि तत्व एक ही प्रकार के कणों से बने द्रव्य हैं जिन्हें किसी भौतिक अथवा रासायनिक प्रक्रम द्वारा तोड़ा नहीं जा सकता। तत्वों के जो अवयव कण होते हैं परमाणु तथा अणु हो सकते हैं, जैसे हाइड्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, सोना, ये सभी तत्वों के एग्जाम्पल्स है। ओके, आज में टोटल अब तक कितने तत्व ज्ञात हो चुके हैं? 118 तत्व अब तक ज्ञात हो चुके हैं, जिनमें से बानवे प्रकृति में पाए जाते हैं और 92 के बाद वाले जो तत्व हैं उनको आप बना सकते हो, मतलब उन्हें मानव निर्मित मैन मेड कहा गया है। बानवे से क्रमांक से पहले आपके जो तत्व थे सारे वो प्राकृतिक तत्व थे, ठीक है। तो बानवे के बाद के जो तत्व हैं उन्हें परायूरेनियम तत्व भी आप बोल सकते हैं। ओके, अब देखिए दांतों में दांतों में चमक होती है, कठोर होती है, इनका गलनांक क्वथनांक अधिक होता है, उष्मा और विद्युत की सुचालक होती है, ये सारी चीजें हैं यहाँ पे, आपको ये सभी चीजें देख लेनी है एक बार। ओके, अब यौगिक के बारे में आगे, भिन्न भिन्न तत्वों के दो या दो से अधिक परमाणु रासायनिक बंधों द्वारा संयोजित होकर एक यौगिक और एक अणु बना देंगे, राइट। जैसे आपके पास जल का उदाहरण देखिए तो जल किससे बनता है? आपके पास जो जल है वो किससे बनता है, ध्यान रखना, वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से बनता है। और ये देखिए ये आपका जल है, ठीक है, इसे आप जल कहते हैं। और इसका जो फॉर्मूला होता है एच टू होता है, ये भी ध्यान रखना, ये सी ओ टू है, इसे आप कहते हैं C O two carbon dioxide. Okay, C O two क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड आपकी। ओके, मिश्रण के कितने प्रकार होते हैं? समांगी और विषमांगी, दो प्रकार होते हैं, ध्यान रखना। उदाहरण, नमक को जल में घोल देंगे तो वो समांगी प्रकार, और नमक को अगर चीनी में घोल देंगे तो वो विषमांगी प्रकार हो जाता है आपका। ओके बच्चों, अब देखो जो द्रव्य होता है उसका भौतिक वर्गीकरण हम देखें, रासायनिक वर्गीकरण तो देख चुके हैं, भौतिक वर्गीकरण में क्या देखते हैं कि जो द्रव की अवस्थाएँ हैं क्या क्या होती है, ठोस अवस्था होती है, एक द्रव्य अवस्था होती है और एक गैस अवस्था होती है। द्रव्य का मतलब होता है मैटर और द्रव का मतलब होता है लिक्विड, ये बिल्कुल आपको ध्यान रहना चाहिए। द्रव्य अलग चीज है और द्रव अलग चीज है। द्रव का मतलब होता है लिक्विड। ओके, अब ठोस अवस्था क्या होगी कि इसमें जो पार्टिकल्स होंगे, अवयव कण होंगे, बहुत पास पास होते हैं, ठीक है। द्रव अवस्था में थोड़े दूर दूर और गैस में और भी दूर होते हैं। जैसे ये आप डायग्राम यहाँ पे देखिए, ये ठोस अवस्था में जो कण है बहुत पास पास है, आपको दिख रहे हैं। द्रव्य अवस्था में आपको थोड़े दूर दूर और गैस अवस्था में बहुत ही दूर दूर आपको ये कण दिखेंगे। ओके, अब देखते हैं जो properties of matter and their measurement. देखो दो प्रकार की प्रॉपर्टी होती है, एक फिजिकल प्रॉपर्टी एंड एक होती है केमिकल प्रॉपर्टी। अब जो फिजिकल प्रॉपर्टी है वो क्या है, आप बाहर से देखते हो, यानी कोई आपने मानो अल्कोहल ली, अल्कोहल मतलब दारू, तो उसकी जो आपने गंध सूंघ ली, यानी इसमें कैसी स्मेल आ रही है, तो वो स्मेल आपका फिजिकल प्रॉपर्टी हो गया। उसको आप गर्म करोगे तो कितने डिग्री सेल्सियस पे वो गर्म होगा, पानी को आप गर्म करते हो तो कितने डिग्री सेल्सियस पे वो गर्म होता है, कितने डिग्री सेल्सियस पे वो जम जाता है, ठीक है। तो ऐसी चीजें इसके भौतिक गुण यानी फिजिकल प्रॉपर्टीज होती है। अगर हम देखो लकड़ी लें और उसको जलाएं तो उसको आप जलाने को क्या कहेंगे, उसका रासायनिक गुणधर्म बोलते हैं, ठीक है। तो पदार्थ के वे गुण जिन्हें पदार्थ के संगठन के परिवर्तन के आधार पर परिभाषित किया जा सकता है उन्हें रासायनिक गुण कहते हैं, ठीक है। और भौतिक गुण आपको बता चुका हूं मैं, तो ध्यान रखने की बात है यहाँ पे। अब हम आ जाते हैं आपके रासायनिक संयोजन के नियम पे। रासायनिक संयोजन के हम चार नियम पढ़ने वाले हैं। पहला नियम है द्रव्यमान संरक्षण का नियम, दूसरा स्थिर अनुपात का नियम। पहला नियम हम पढ़ते हैं द्रव्यमान संरक्षण का नियम। न तो कोई द्रव्य को बनाया जा सकता है और न ही नष्ट किया जा सकता है, ठीक है। यानी कोई भी द्रव्य का मास है, द्रव्यमान है, ठीक है, द्रव्यमान को न तो बना सकते हैं अपन और न ही घटा सकते हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि जो टोटल अभिकारक है, मानो आपने एक रिएक्शन करवाई, ए और बी को आपने जोड़कर, ए और बी को जोड़कर आपने सी बना दिया, तो जो ए और बी है ये तो अभिकारक है, यानी ए और बी का जो कुल द्रव्यमान होगा वो सी के द्रव्यमान के बराबर होगा। आपको ध्यान रखना है ए और बी का जो द्रव्यमान है वो सी के द्रव्यमान के बराबर होगा, यानी ए प्लस बी यानी अभिकारकों का कुल द्रव्यमान उत्पादों के कुल द्रव्यमान के बराबर होता है। दूसरा नियम आप देखो स्थिर अनुपात का नियम कहलाता है। अब जो स्थिर अनुपात का नियम था वो जोसेफ प्राउस्ट ने दिया था और सत्रह सौ निन्यानवे में दिया था। एक बात मैं यहाँ पे बताना भूल गया कि जो रासायनिक संरक्षण का नियम है वो एंटोनी लेवोजियर ने दिया था, एंटोनी लेवोजियर ने दिया था सत्रह सौ निवासी में, ये ध्यान रखना है आपको। अब देखिए जो स्थिर अनुपात का नियम है वो क्या कहता है। स्थिर अनुपात का नियम कहता है कि किसी यौगिक के तत्वों के जो द्रव्यमान होते हैं उनका अनुपात सदैव समान रहता है। फॉर एग्जाम्पल मैं बताऊं आपको, जो जल होता है वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलके बना हुआ होता है, ये आपको ध्यान रखना है। अब जो जल होता है ना उसमें आपको ध्यान रखना है कि आप चाहे जल कुएं का लो, चाहे नदी का लो, तालाब का लो, समुद्र का लो, कैसा भी जल लो, इसमें हाइड्रोजन होगा ना और ऑक्सीजन होगा, उन दोनों का जो अनुपात होगा एक अनुपात आठ ही होगा। चाहे आप कुएं का जल ले लो, नदी का जल ले लो, तालाब का जल ले लो, तो आपका मतलब क्या निकला कि इनका जो अनुपात है ना वो फिक्स रहता है। चाहे आप कुएं का ले लीजिए जल, सागर का ले लीजिए, समुद्र, नदी, बहती हुई नदी, किसी गंदे कीचड़ वाली नली का ले लो, तो भी इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात सेम रहता है। तो इसे आप स्थिर अनुपात का नियम कहते हैं। ये जोसेफ प्राउस्ट के द्वारा दिया गया था।
आगे नियम है आपका गुणित अनुपात का नियम। जो गुणित अनुपात का नियम है ये डॉल्टन साहब ने दिया था। डॉल्टन ने 1803 में यह नियम दिया था। यह नियम क्या कहता है, देखिए, यदि दो तत्व संयोजित होकर एक से अधिक यौगिक बनाते हैं तो एक तत्व के साथ दूसरे तत्व के संयुक्त होने वाले द्रव्यमान सरल अनुपात में होता है। फॉर एग्जाम्पल आप देखिए, जो कार्बन डाइऑक्साइड है और कार्बन मोनोऑक्साइड है, इन दोनों का एग्जाम्पल हम, हम लेते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड क्या होती है, CO2 को तो आप बोलते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, और जो CO है ना, CO को आप बोलते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड, ये ध्यान रखना। अब देखिए आपके पास आपने एक तो कार्बन ले लिया, एक कार्बन लिया और एक लिया आपने ऑक्सीजन। कार्बन लिया आपने 12 ग्राम और ऑक्सीजन भी 12 ग्राम। सॉरी वन मिनट, देखिए आप यहाँ पे सिंपल तरीके से बताता हूं मैं आपको। आपने ले लिया कार्बन 12 ग्राम, ऑक्सीजन ले लिया आपने 16 ग्राम, कार्बन 12 ग्राम और ऑक्सीजन 16 ग्राम ले ली और आपने बना दिया CO। CO का मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है। दूसरा एग्जांपल है, आपने CO2 बनाने के लिए क्या किया, कार्बन तो ले लिया 12 ग्राम, ठीक है, और ऑक्सीजन ले लिया आपने 32 ग्राम, बिल्कुल सही है। अब आप देखो इनमें जो ये कार्बन है ये कितना है, 12 ग्राम, यहाँ पे कार्बन कितना था आपका 12 ग्राम। अगर कार्बन कार्बन का आप यहाँ पे इन दोनों का अनुपात निकाले तो वन रेशियो वन आता है ना, सही है। अगर इस ऑक्सीजन का और इस ऑक्सीजन का अनुपात निकाले, ऑक्सीजन कितना है 16, यहाँ पे कितना है 32, 16 और 32 का आप रेशियो निकालोगे, 16 और 32 का रेशियो कितना आता है, वन रेशियो टू आ जाएगा आपके पास। ओके, तो यह नियम यही बता रहा है आपको कि ये सरल अनुपात में हो जाते हैं, ठीक है। यानी दो तत्व संयोजित होकर एक से अधिक यौगिक बनाते हैं तो एक तत्व के साथ दूसरे तत्व के संयुक्त होने वाले द्रव्यमान होते हैं वो सरल अनुपात में हो जाते हैं। जो फोर्थ नियम है आपका वो है गेलुसेक का नियम। गेलुसेक का नियम गेलुसेक के द्वारा 1808 में दिया गया। ये नियम गैसों के लिए है, ठीक है, गैसों के लिए है। इसमें देखिए नियम क्या कहता है, आपको एक कंडीशन ध्यान रखनी है, समान ताप और समान दाब, ठीक है। समान ताप और समान दाब पर गैसें सरल अनुपात में सहयोग करती है तो जो उत्पाद बनेंगे गैसें ही बनेंगी उत्पाद, तो उसका जो आयतन होगा वो जो गैसों के आयतन होगा उसके सरल अनुपात में होगा। देखिए इसका एग्जाम्पल देखिए, जैसे आपके पास हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलके जल बनाते हैं, यानी आपको भाप बनाना है, भाप, वाष्प, वेपर, राइट। तो आपने 100 एम एल हाइड्रोजन ले ली और 50 एम एल आपने 50 एम एल ले ली ऑक्सीजन, तो 100 एम एल आपके पास क्या बना, जल।
यानी भाप बनी वाष्प गैस रूप में। तो इनका अगर हम अनुपात निकालें तो एक सरल अनुपात बनता है, और सरल अनुपात देखो कितना बनेगा इसका, दो अनुपात एक अनुपात दो। ओके, तो ये गेलुसेक का नियम है। गेलुसेक का नियम 1808 में दिया गया। ये नियम किस किस ने दिए, इन चीजों का आपको ध्यान रखना है। गुणित अनुपात का नियम डाल्टन ने दिया था, स्थिर अनुपात का नियम जोसेफ प्राउस्ट ने दिया था, द्रव्यमान संरक्षण का नियम एंटोनी लेवोज़ियर ने दिया था। सो गाइज, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और pdf के लिए आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ओके, तो टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना है, वहां से आपको pdf मिल जाएगी और सारा study material आपको फ्री में वहां पे उपलब्ध हो जाता है। ओके गाइज, और वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much guys, thank you so much.